और एक बार फिर सभी तैयारियां पूरी होने पर शुभ मुहूर्त में Raja Bhoj ने जैसे ही उस सिंहासन पर बैठने के लिए कदम बढ़ाया, तभी चौदहवीं पुतली ने Raja Bhoj को Vikramaditya से संबंधित एक कहानी सुनाई और पूछा, यदि आपके अंदर ऐसी प्रतिभा, ऐसे गुण हैं, तभी आप इस सिंहासन पर बैठ सकते हैं। और कहानी है ये, एक दिन शिकार से लौटते हुए Raja Vikramaditya के घोड़े पर एक सिंह ने हमला बोल दिया। राजा तो बच गए, परंतु उनका घोड़ा बुरी तरह जख्मी हो गया और कुछ ही समय पश्चात उसके प्राण निकल गए। घोड़े की ऐसी मृत्यु देखकर Raja Vikramaditya बहुत दुखी हुए। वे नदी किनारे जाकर एक पेड़ के नीचे विश्राम करने लगे। तभी कुछ शोर सुनकर उनकी आंख खुल गई। राजा ने देखा कि नदी में दो लोग लड़ रहे थे। दोनों का झगड़ा नदी में तैरते किसी मानव शव के लिए था। उन दोनों में एक कापालिक था और दूसरा वेताल। दोनों ही उस शव को पाना चाहते थे। कापालिक को यंत्र साधना के लिए वो शव चाहिए था, जबकि वेताल उसे खाकर अपनी भूख शांत करना चाहता था। बहुत देर तक दोनों यूं ही लड़ते रहे। तभी उनकी दृष्टि Raja Vikramaditya पर पड़ी। अपना न्याय उनसे करवाने के लिए एकमत होकर दोनों उनके पास जा पहुंचे और अभिवादन करके उन्हें अपनी अपनी समस्या बताई। राजा ने उनसे कहा कि वो उनका न्याय शुल्क लेकर ही करेंगे। तब कापालिक ने उन्हें एक चमत्कारिक बटुआ दिया जो प्रत्येक मनोरथ को पूर्ण करने वाला था। वेताल ने शुल्क के रूप में राजा को मोहिनी काठ का एक टुकड़ा दिया, जिसे पीसकर तिलक करने वाला व्यक्ति अदृश्य हो जाएगा। चूंकि कापालिक को यंत्र साधना के लिए शव की आवश्यकता थी, इसलिए राजा ने यह शव उसे दे दिया। वेताल को अपनी भूख शांत करनी थी, इसलिए राजा ने उसे अपना मृत घोड़ा खाने का अधिकार दे दिया। इस प्रकार वे दोनों संतुष्ट होकर वहां से चले गए। राजा को बहुत जोरों की भूख लगी थी। उन्होंने चमत्कारिक बटुए से स्वादिष्ट भोजन मांगा और उसे खाकर अपनी भूख शांत की। फिर मोहिनी काठ के टुकड़े को घिसकर उसे अपने ललाट पर तिलक लगाया, जिससे वे अदृश्य हो गए। रात आराम के साथ गुजर गई। दूसरे दिन सवेरे ही महाराज Vikramaditya दोनों वेतालों की सहायता से अपने राज्य की सीमा के पास जा पहुंचे। वहां एक भिखारी ने उनसे भोजन के लिए याचना की। राजा ने उसे वो चमत्कारी बटुआ दे दिया और उसके सारे गुण बतला दिए। फिर राजा अपने महल की ओर चल दिए।